हलो एप्रिवान इट्स में सार और आप सभी का रिपॉन एंसे हेवले चाइल्ड के सगेंड एपिसोड में स्वागत है जैसा के पीलिबले एपिसोड में हम लोगों ने देखा था एंसेटर के बुलाने पे फैन यानिके इंप्रेयर्शन अभी अपने टीचर के साथ मुलगत करने के लिए आचुका था जहां पर आते ही तो ओल्ड एंसेटर फैन को अपने पावर के मदद से उरहते हो अपने पास लेया कर यह कहता है कि बच्चे फैन मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता हूं और हो सगना तो इसका जबाब तुम सही सही देना जो तो फैन आसानी के स हंसम भी हो चुका है पर तभी तो आपने को रुकात हुए कहा धेर किया हैं कि अरे यहक्या मैं आप आप से आप सोच जारे हुए। दूसरे और अपने माश्र्ण को इतने सांथ रहते हुए देगने के बात भान क्या उटता हैं कि माश्र्णा ओट ठीक हैं तो यहां क्いए बारी छूब भी नहीं सकते हैं जहाब तो मास्टर अपने मन में यह सोच रहे हैं कि बच्चे क्या साथ तुझे पता नहीं है यह सब कुछ तरह लिखा हुआ अच्छी ठीका ही कमारा पर सबसे अंजान फैन तो में मास्टर से पूछते हैं कि मास्टर ऐसा क्या ही बात हो गया को रुकाते हुए सोच दिया क्या पता अगर मैं फैन को कुछ धोरे जोर से ढाट देती हूं और इसके वाएसे फैन के दिमाग में असर हो गया ना तो उसका कर दिमाग कर चोटा है और इस उमर में ऐसा वैसा काम करना तो जाय जी है इसलिए फैन के मास्टर होने के नाते दो बारा से चूपोंगे क्या हुआ मैं मुझे क्या ही पता है आपने क्या कहा था अपकेश से कुछ गल्ती हो चुका है जिस भी तुम मास्टर थोड़ी सी अगलाते हुए क्या उड़ती कि रहा और मास्टर का या जहां पर जनाव फैन अपने मन में ये सोच रहा था आ, कि मैंने कभी सोचाए नहीं था, कि मास्टर्त, 3000 साल पुरा नहीं हो चुके है, पर जो भी बोलो मास्टर को तो देखके, तो ऐसा है लगता है, कि मास्टर एक कॉलेज में परने वाली लखी है, और सी के साथ फैन, तो अभी अपने माश्रा को सिरसेले के पैर तर अच्छे से घुम घुम के देखना स्टार्ट कर देता है पर अच्छे से देख लेने के बाद भी तो अभी तक फैन को ये एक इन नहीं हो रहा था कि उसके सामने वाले ये खुबसर लड़की तीन हादा साल की है दूसरे और तो माश्रा सरमाते हुए फैन से वो चूटते हैं कि फैन अभी तो तुम्हें मेरे उमर के बारे में पता चल चुगा है अभी तुम ही बताओं तुम मेरे बारे में क्या ही सोचते हो जहापे तो माश्रा अपने मन में ये सोच रही थी कि अभी मेरे उमन के बारे में उसे पता चल चुगा है तो साहएद अभी मेरे बारे में उसका सोच चेंज हो सकता है जिसमें तो फैन थोड़ा सा जोर से ही कहा हुटते है कि अरे माश्टर आप ये क्या कह रही है सभी आप इतने ही खुब सुरोत हैं आपको देखके कोई कहा है नहीं कि आप 30,000 साल पुरान है और उसके उपर से आपका एज पता चलने के बात दो मेरे दिल में आपके लिए जो था वो और भी बढ़ चुगा है तो यहाँ पर रेक्स्पेट यानि की इज़द के बारे में बात कर रहा था पर मास्टर को इसके बारे में काही पता था वो तो अपने मन में यह सोचती है यारे यह बच्चा क्या बोल रहा है इसके दिल में मिरे लिए जो था वो और भी बढ़ चुगा है पर हम लोग को यह पता चलता है कि फैन को तो अभी ऐसा लग रहा था कि फैन मैं देखने में जबान हो सकती हूँ लेकिन मैं सची का 3,000 साल पूरा नहीं हूँ तो तुम्हार लिए ये 3,000 साल क्या माईने नहीं रखता है जिस पर फैन जो जो वाला सिरिया स्पिस बनाते हुए क्याता है कि अरे मास्टर आपको क्या लगता है कि आप लोगों तो ये फता ही है कि मैं एक्टिंग में कितना ही माहिर हूँ और आज मैं मास्टर को इतना ही मखन लगाऊंगा कि मास्टर खुद ही वो जबान रहने का टेक्निक सिखाने के लिए मुझे उताबला हो जाएंगी पर खुसुने के जगा तो एंसेस्टर यहां पर उल्टा गुस्य के साथ क्या उड़ते हैं कि ठीक फैन अभी मैं तुम्हारे इरादे के बारे में अच्छे से समय चुकी हूँ जिस पर फैन भी क्या उड़ते हैं कि हाँ हाँ मास्टर मैंने तो अपना इरादा आपको कब का बता दिया है और मैं इससे पीछे नहीं हड़ूँगा जाप तो फैन अपने मन के अंदर यह सोच के खुज हो रहा था कि एक बार यह टेकरिक मुझे आतो जाए भविशत में इस टेकनिक के महर से पता नहीं मैं कितने और लड़की को बढ़ाँगा लेकिन हैं पर तो कुछ जाता है सिस्टेम साहिबा का लिखा हुआ उसी चिठी के ऊपर जिसे दिखने के बाद अब फैन समझ चुगा था कि हाँ उसका जिन्दी के तुम्हें पर जल्दी पलड़ने वाला है और अब दो एंसेशर फैन के गड़दने में तलवार रखने के साथ तो फैन के चाती के पर अपना पैर भी रख देती है और यह दिखता होता भी फैन सोच उठते हैं कि माशा को क्या यह लगते हैं कि यह चिठी मैंने माशा के लिए लिखा है अगर ऐसा यह बात है तो फैन बच्चा आज तो तूगी हो आज तो मेरा मना आता है और सी के साथ कुछ हाथरों साल पहले का सीन दिखा जाता है जहाँ पर माशा अभी टियांजू बीग में खरी खरी यह सोच रही थी कि अभी तो इल्डर ब्रादर भी इम्मोडल बनके हिबन में जा चुक गया है और रही बात रियार में अनसेर का तो अभी तो इससे मुझे ही समलना परेगा और मेरा परेजन में आता है जहाँ पर तो एंसेर अभी फैन को धंकते हुए यह कह रही थी कि फैन तुम्हारे मास्टर होने के नात है मैं तुम्हें एक बचने का मौका दे रही हूँ तो जट पटकर कि इसके बारे में भूलके अभी माफ ही मंग लो और अगर तुम्हें ऐसा करते में और इसके पॉइंट के बारे में पत्ता भी चल गया ना तो फैंग का जिंदगी दिया पर खत्म ही हो जाएगा और इसी के साथ फैन तो यह पर हस्ता हुआ कि आप मुझे जाने देंगे आपको क्या लगद है कि मैं कोई दो टक का इंसान हूं आपके लिए मेरे दिल में यह जो फिलिंग है यह कभी में मिटा नहीं सकता लेकिन अगर आप इसे मिटाना चाहते हैं तो उसके लिए तो आपको मुझे मानना परेगा जिसमें तो एंसेटर फैंग के गले से तलवार हटाते हुए क्या उटते हैं कि अरे बच्चे तुम यह क्या सब आपसे नब बेक करके आ रहे हैं पर अभी तक भी आप इम्मोटल नहीं बन पाई और यह कहा दे दो फैन मास्टर को पीछे बाले चटान के साथ लगाते हुए पूछता है कि मास्टर इसका मतलब तो आपके अंदर अभी तक किसी चीज़ का कमी है क्या आपको पता है यह चीज कौन सा है जि हम लग सची का प्यार कहते हैं और इस प्यार से हम सबको पावर मिलता है कि प्यार और महबद जिन्देगी का सबसे बड़ा दो अनमूल चीज है जो सुमने के बात दो अब माश्रा भी चौकते हुए सोच उठते है कि क्या प्यार और महबद सबसे अनमूल चीज है लेकिन तुम्हें ये पता चलना चाहिए कि तुम मुझे प्यार करता हो, मैं तुम्हें प्यार नहीं करता है, हम दोनों के बीज में बहुत बरा फासला है, और इसलिए हम दोनों के बीज कुछ होना ना मुम्किन है, तो हो सकते हैं, तो इसके पारे में जितना जल्ली हो सके भूल जा मैं आपको मेरे दिल का बात खोल के खहना चादो ताकि हाजा सालों बाद मुझे पस्ताना ना पदे और अभी तो मास्टर यानि कि अंसेश्र को देखके ऐसा ही लग रहा था कि फैन का ये जो जादू है मास्टर के ऊपर भी अच्छे से जल जुगा है जहाँ पर तो पूएम के आखिर में आते आते हैं फैन तो यापे सच्ची मुच्ची का रोने का एक्टिंग भी कहले दा है और अभी तो इतना सब कुछ देख लेने के बाद ना सिर मास्टर का दिल ही यापे पिगल जाता है उसके उपर से मास्टर तो आपे ब्रेक्ट्रू करके आखिरकार इम्मोटर लेबल में पहुँची जाते हैं और अभी तो मास्टर एंसेटर के ब्रेक्ट्रू करने के बाद से ट्यांजू पीक से लिएके सिधा ये रोस ने आजमान तक चलाया थै जिसे तो सेट के हर एक बंदे आख फार फार के देख रहे थे पर ही पर ही तो इल्डर को दिखा जाता है जिन लोग अभी पता था कि ये क्यों हो रहे दूसरे और तो मास्टर को दिखाय जाती है पर अगर मैं फैन के सच्ची पैर को समय नहीं पती तो मुझे लग दाए कि मैं कभी भी ब्रेक्टूर करने में काम ही अबना होती और नहीं पर तो जनावे फैंग मी खरा हुआ था जो तो अभी अपने मन में ये सोच रहा था कि आखिर कार मैं कौन हूँ मैं कहा हूँ और खारा हूँ तो इस लड़की के सामने क्यों खारा हूँ वही बड़े बहना तुम अपने मन में क्या सोच रहे हो थोरा सा बात साथ तो करो तो मुझे पता भी तो चले कि क्या तुम सच्ची में मुझे मानना चाती हो एंसेटर उसे मानने के बसें उसके होटो को उपर एक जो अधर पप्पी दे देती है जो पाने के बाद दो फैन भी अभी सोच उड़ता है कि आखिरकर उसके साथ यह क्या हो रहे इसलिए तो बेचर अभी हखलाते हुए पूछता है कि मास्टर यह आप क्या कह रही है तो एं मैं तुम्हारा क्रदिवेशन के लिए बहुत एक मैं और मुझे शाधी करने के लिए तुम्हें और भी मेनद करना परेगा क्योंकि तुम्हें तो भी पहले इसलिए अगर में रहना बीचा दीओ फिर भी मुझे 9 साल के अंदर इओपर रिलम में पहुचा दिया जाएगा तो अगर सची मुची तुम मुझे साधी करना चाहते हो तो जटपट करो जटपट करके की मोडल बन जाओ और तुमने थोई दिर पहले ही कहा कि तुम मुझे अब तहए दिल से प्यार करता हूँ इसलिए मैं तुम्हारे पर ब्रोशा करते हूँ तुम्हारे तरह 1000 साल बाद बचताना नहीं चाहते हैं और अभी तो अपने मास्टर से ग्रिन सिंगनल पाते ही फैन सामने आथ अब बहुत कहता है कि मास्टर ना ना मास्टर ने यन रन जहां पर इल्डरों के बुलाने पर सारी के सारी डिसेपल आखरा हो चुके थे और फिर तो ब्रादर चेंड के पास दो और डिसेपल को दिखाया जाते जिन में से एक लड़की क्या उट थे कि पता नहीं यहां पर क्या हो चुका है कि एंसेस्टर ने खुद हम सब को यहां ना जाता ना तो इतने देर देख तो मैं उस यहन यहन रिलेम के डिमनिक बीष्ट को अपने काबू में ही कह ले था अब भी तुह आप एक लाल बालो बले डिसेपल कहँड़ते हैं कि हाँ हाँ सब कोई पता हैं यहां पर बहले चले के बोलना बंद कर दो वैसे भी यह तो उल्टाउन सब को पीट देता और यह सब कोई तू तू में हमें देखते हुए फोड़ते लड़तों सोच उड़ते हैं कि हाँ बोलना परेगा इस जिनरेशन के डिसापलना कुछ अनुक है यह तर तब ही तो चिलाते हुए सबसे कहा दे कि तुम सब यहां पर चुप हो जा जो तब यह सुनने के बाद अपने मन में यह सोच रहा था कि क्या यह सब कुछ उझी चिट्डिके बारे में हो सकता है आएब सेविशाब के ने इंसेटर नहीं हासल कर लिया और वह यहां पर खुद आ के सबको अपने हातों से सिखाने बाली है जो सुनने के बाद sister Zhao और वो जो छोड़ी से disciple थी दोनों ही खुश हो जाती है क्योंकि उन दोनों गुदा भी ये देखना था कि ancestor क्या से दिखती है और ancestor से उन लोग का आखिर का training भी जो मिलने बाला था दूसरी और brother Chen के बारे में क्या है बोलो बेचारी के समने के उपर तो भी पानी फिर चुपा था ना वेतियां पर पहली elder क्या उठते क्या रहारे बच्चों सब अपने कुर्सी का पेटी बाद लो क्योंकि अभी हम लोग महान ancestor आने बारे हैं क्योंकि ऐसे rainbow का सबारी सिब को इंपोटल लेपल में पहुएन के बाद ही कर सकती हैं और फिर तो उसे चोटी disciple को भी दिखाया जाते हैं जो तो पहले एंसर्षर को देखने के बाद खुश जाते हैं पर एंसर्षर के साइड में जो हैंसम फैन था उससे देखने के बाद द क्या उड़ती हैं कि अरे बच्चे क्या करें हो देखने ही रहो हम सब यहां पर एंसर्षर के सामने जूँकर के बादेघ Gmail से सब्हूं से चिलाते हुए क्या उड़ते हैं कि तुम लोगों ने सुनानी एंसेशन ने क्या का चलो तुम लोग भी जट पिट करके ख़रा हो जाएं कि बोलना परेगा बच्ची तुमने अपना काम तो बहुत ही बारी किसे निभाया लेकिन अभी में इमोटल होने के बाद बाहर आचक सकता है और हाँ इसी के साथ यह बहुत होता है खतम अगर आप लोग को यह बहुत अच्छा लगें तो लाइक कोमेंट और हाँ जोड़ता तरीके से सब्सक्राइब करना भी ना भूलना मिलते हैं और एक नए अपिसोड के साथ तब तक के लिए टाटा बाइबाई और हाँ से योनारा